हम लोगोंने प्रिंट मीडिया के लिए भी काम करके देखा आउटडोर की चीजें भी डिजाइन की और अब हम स्क्रीन के लिए भी काफी चीजें जो है वो डिजाइन करें इसी तरह से स्क्रीन के हवाले से जब हम चीजेंगं कर रहे होते हैं तो आज कल एक बहुत ही ज्यादा जो होट फेवरिट आइटम है वो सोशल कम्यूनिकेशन वेब साइट के हवाले से पोस्ट वगेरा को डिजाइन करना जो है ये एक बहुत ही आजकल की जो है वो जबदस किसम की एक असाइन्मेंट और टास्क है हम लोग देखते हैं कि आजकल क्योंके फेस्बूक और इन्स्टाग्राम वगयरा का दौर है और तकरीबँधन हर ब्रेंड और हर कलाइंट जो है वो चाहि झाहिए किसी प्राड़क को सेल कर रहा हो किसी सर्विस को सेल कर रहा हो या कुछ भी किसी भी किसम के बिज्स सेक्टर से तालुक रखता हो उसकी कोशिश होती है कि वो अपने फेस्बुक के पेज को और इंस्टाग्राम के अकाउंट को बहुत अच्छे तरीके से जो है वो रन कर सके इसके अंदर उसको मदद चाहिए होती है हम लोगों की यानि के ग्राफिक डिजाइनर्स की किस तरह से कि हम लोग ही वो लोग है जिनकी मदद से वो लोग अपनी जो पोस्ट्स है और अपने पेज का जो विज्वल ट्राफिक है उसको जहाँ जिन्दा रखते हैं हम पेज के लिए कवर फोटो फेस्बुक के पेज के लिए और उसके लावा पोस्ट वगरा डिजाइन करते हैं इसी तिना से हम इंस्टाग्राम के हवाले से डिफरिंट जो पोस्ट वगरा वो हम डिजाइन कर सकते हैं किसी भी क्लाइंट के लिए तो बेसिकली डिजिटल मार्केटिं के लिए डिजाइन करेंगे तो जैसा के हमने वेब साइट भी डिजडाइन करके के देखेंगे अच्छा मैं जो एक अभी जो टॉपिक मैंने लिया है वो पी-टी-डी-सी के हवाले से हम वर्ल्ड टूरिजम डे के हवाले से एक पोस्ट डिजाइन करेंगे देखे होता यह के कुछ पोस्ट तो ऐसी होती है जो कि किसी कमपनी की है यानिके हमारे क्लाइट की directly उसकी product या service को sale करने के लिए होती है ऐसी post भी हमेरे design करने पड़ सकती है इसके लावा बाज उकात ऐसा होता है कि कोई भी client जो है या कोई भी brand जो है वो अपनी viewers को अपने page के साथ engage रखने के लिए क्या करता है कि कोई भी जो day आता है जो खास स्वार पे ऐसे events और days जो के उनके business से ही उनके काम से relevant हैं तो उन events के हवाले से वो post जो है वो लाजमी upload करते हैं और वो graphic designer से ही design कर वाते हैं तो इस तरह कि काफ़ सरी task और jobs आपको online market places पे available होंगी और चलते हैं और design करके देखते हैं PTDC के लिए new document जो है वो मैं choose करने वाला हूँ जनाब यहां पे हम क्योंके अब screen के लिए design कर रहे हैं तो हम जो unit है वो pixel के अंदर लेंगे तो मैं अभी Facebook के हवाले से जो एक standard post होती है Facebook की उसका size मैं यहां पे लिखने लगा हूँ 940 pixels मैं इसकी width लिख रहा हूँ और 768 pixels जो है वो मैं इसकी height लिख रहा हूँ अच्छा जी अब यहां पे हमें यह जो resolution है वो हमें 300 नहीं चाहिए यहां पे resolution हम इसकी जो है वो क्योंके again हम screen के लिए काम कर रहे हैं तो हम resolution जो है वो 72 रखेंगे और इसी तरह से जो color mode है वो भी हम CMYK नहीं रखेंगे बलके हम RGB रखेंगे because we are working for screen और screen के लिए यही सारी settings जो हम choose करते हैं तो यह जनाब यली हमने एक जो standard post होती है Facebook की उसके लिए हमने settings जो है वो ले ली है अब मैं अपने document को जो है वो create करता हूँ यह मेरे पास मेरा canvas आगया जिसके उपर मैं अपनी जो Facebook की जो भी मैं post बनाऊंगा वो मैं बना सकता हूँ अच्छा अब यहां पर मैं थोड़ा साब को sizes के हवाले से guide करता चलूँ देखें एक तो बहुत important बात यह है कि जो हमारी social communication websites हैं जिस तरह से Facebook है या applications है जिस तरह से Instagram है यह गाहे बगाहे वक्त के साथ साथ अपने जो pages के interfaces में तबदीलियां लाते रहते हैं अच्छा इन तबदीलियों और changes के वज़े से होता क्या है कि जो इनके standard sizes होते हैं इनकी post वगरा के या cover photo जिसना हम Facebook में बनाते हैं उनके जो sizes हैं they keep on changing तो आपने क्या करना है यह अभी जो मैं आपको बता रहा हूँ यह currently जो Facebook की standard जो हम post design करते हैं उसका मैं बता रहा हूँ इसके लावा जो Facebook के उपर जब हम कोई image को link कर रहे होते हैं तो उसके लिए size अलग है यह इस वक्त हम लोग जो है वो वाला size बना रहे हैं जो के हम एक कोई भी post किसी भी page के उपर standard जो है वो Facebook की upload करते हैं वो मैं आपको यहां पर बता रहा हूँ तो आप लोगों ने क्या करना है कि इस बात को जहें में रखें कि जब भी आप Facebook या Instagram के हवाले से कोई भी post वगरा design करें किसी client के लिए तो कोशिश करें कि एक बार verify कर ले लाजमी कि उस वक्त जब आप ये काम कर रहे है currently at that moment कौन से sizes कितने pixels वेट और हाइट वगरा जो है वो उस application या उस website के हवाले से जो है वो standard इस वक्त चल रही है तो ये एक बहुत important point है इसको आपने लाजमी तोर पे अपने जहें में रखना है अच्छा साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताता है चलूँ के Instagram ये भी मैंने Facebook का size लिया है Instagram की जो post है उसके लिए हम 900 by 900 pixels या 600 by 600 pixels का जो size है वो आम तोर पे लेते हैं currently again based on currently जो इस वक्त Instagram के post size चल रही है उनके हवाले से और याद रखें Instagram क्योंके application है और mobile पे यूज होती है तो उसकी जो post है they are majorly squarish squarish form में ज़्यादा तर जो है उसकी post है वो हमें देखने को मिलती है आम तोर पे तो चले जी अब हम ये अपना जो डिजाइन है इसकी तरफ आगे बढ़ते है मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं PTDC के हवाले से एक post जो है वो डिजाइन करने जा रहा हूं उनके page के लिए तो ये हमारे पास कुछ resources जो है वो मेरे पास से ही ये जो डिजाइन बनाने वाला हूं ये मैं यहां पर इसलिए इसको जावो इसका इसका इस्तमाल जावो करने लगाँ तो ये जनाब यली मैं यहां पर लाके इसको प्लेस कर लूँगा ठीक है जी अच्छा अब मैं कुछ थोड़ा सा ग्रेडियंट सा जो है वो बनाते हैं मैं क्या कर रहा हूं कि मैं मैंने आपको पहले भी बिताया था कि असान टिप यह है कि आपके किसी विजूल या आपके किसी भी जो आप इलिस्ट्रेशन या कोई चीज यूज करें उसी के अंदर से आपको कलर लेके बैक्ड़iण बड़े अराम से बड़ा मज़दार को भी बना सकते हैं तो यहां से मैं आप सcillitaire करूल बना सकते हैं तो यहां से मैं अब यह ग्रेडियंट घृ chillyंप यहां पे क्रीयेट कर लिया है यह ट्रीईंट कियों मैंने रखा है अब जनाब याली मैं ग्रीन इसलिए यूज कर रहा हूँ क्योंके ग्रीन को टूरिजम के हवाले से एक खास हैसियत ये हासल है कि ग्रीन जो कलर है उसको समझा जाता है कि ये फ्रेशनेस का और तरोताज़गी का जो है वो एक कलर है और जो ट्रावलिंग है वो भी बैसिकली हमें रिफ्रेश करने में अपने आपको मदद देती है री बूस्ट करने में मदद देती है तो इसलिए ग्रीन का इस्तमाल मैं यहां पर कर रहा हूँ टूरिजम डे के हवाले से अचाजी अब यह मेरे पास जो है वो एक लोगो मेरे पास PTTC का पड़ावा जो कि मैं यहां पे अपने डिजाइन के अंदर जो है वो अपलाए करने जा रहा हूँ अच्छा जी यह हमारे पास लोगो है, इसको मैं Ctrl C करता हूँ और यहाँ पे अपने Photoshop में आके अपनी फाइल के अंदर मैं इसको Ctrl V यानिके पेस करने लगा हूँ और यहाँ पेस को मैं लेकर आ रहा हूँ Ctrl A प्रेस करके मैं चेक कर सकता हूँ कि यह मेरा जो लोगो है यह सेंट्रलाइज है तो यह मैं लोगो इस एक्जैक्ली इन दे सेंटर अच्छा जी यह मेरे पास आ गया है मेरा लोगो तो मैं इसको साथ साथ रीनेम करता रहूं अपनी फाइल को ताके मुझे पता लगे और य करते हैं उसके साथ हम कुछ टेक्स और लोगों वगरा अड़ करके अपना जो मैसेज है वो क्लेर करते हैं हम कोशिश करते हैं कि इसको थोड़ा से सिंप्लिफाइड रखे हैं ताके हमारा जो मैसेज है वो छोटे स्केल के अंदर भी बड़े एफेक्टिव वे में कम्यून तो अब यहां पर मैं क्या करने लगा हूँ जी कि मैं यहां पर टेक्स जो है वो कुछ टाइप करने लगा हूँ मैं कुछ यहां पर लिखने लगा हूँ सेलिब्रेटिंग वर्ल्ड टूरिजम डे यहां पर लाके लिख ली है इसको मैं बड़ा करूंगा और इसका जो फॉंट है वो मैं चेंज करने लगा हूँ यहां पर मेरे पास यह एक अलेक्स ब्रुष के नाम से मौट जो हो मवजूद है अज़ाजिज यहां पर हम एलेक्स ब्रुष फॉंट यह इस्तमाल करेंगे और इसके लावा हम क्या करेंगे कि हम इसको वर्ल्ल टूरिस तम डे है इसको नीचे ले आते हैं इसको हम कर लेते हैं जनाब علी सेंटरालाइस और आप लेते हैं कि यह जो दिस्टन्स है वो काफी कम है तो हम यहां पर आएंगे टेक्स्ट आola के और doğru यहां पर आपके हम जनाबई यह जो vertical distance air lines के बीच में इसको हम थोड़ा सा बढ़ा लेंगे इस तरह से अच्छा अब मैं क्या करूँगा कि मैं इसको जनाब अली देने लगा हूँ right click करके blending options में जाके मैं इसको देने लगा हूँ हलका सा stroke इसको मैं दूँगा जनाब अली white मैं थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ okay प्रेस करते हैं अब control A करके इसको हम कर लेंगे जनाब अली centralize अच्छा जी ये हमने जो है वो बलके हम इसको stroke को हम थोड़ा सा change करके देख लेते हैं just for an option कि अगर हम इसको थोड़ा सा gray की तरफ लेके जाएं का हमें जो है वो लोग देता है नई जी हम इसको जो है वो पहले की तरह white ही रखेंगे अच्छा इसके लावा हम यहां पर अब day जो है जो date है जो celebrate की जाती है टूरिजम day के हवाले से उसको हम लिखने लगे हैं जो के है September 27th September साल मैं यहां पर नहीं लिख रहा क्यूंके जो है वो यहां पर मैं इस वक्त सिर्फ और सिर्फ जो है वो देना चाहरा हूं जनाब date इसके बाद मैं यहां पर आके पॉंट लगाँगा इसको एजंसी एफ बी जो के यहां पर इस वक्त इसको जो है वो काफी ज्यदा सूट करेगा अब हम जड़ा इसको थोड़ा सा इन दोनों हमारी जो टेक्स्ट हैं इनको हम जड़ा थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं ठीक है जी और इसी तिना से जो हमारे पास 27th September लिखा हुआ है इसको भी हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं और यह बिल्कुल सेंटर के अंदर ही है फिर भी हम त्यातर ने दोनों को सेलेक्ट करके हम यहां से आके इसको चेक कर लेते हैं और यहां पे आके हम इसको कर देंगे जी पेस्ट लेयर स्टाइल तो यह हमारा जो हमने वो लगाया था वो यहां पे हमारे पास जो है वो आ जाएगा अच्छा जी अब जनाबियाली हम क्या करने वाले हैं कि लोगों को हम थोड़ा सा उपर करते हैं यह हमारी जो है वो पोस्ट तकरीमन त्यार हो चुकी है लेकिन इसमें थोड़ा सा हम कुछ वैल्यू एड़ करने के लिए हम क्या करते हैं यहां पे हमारे पास अगेन एक और जो है वो वेक्टर कौम के अंदर कुछ चीज मौजूद है इसको मैं यहां पे लेके आता हूं यह जिस तरह से स्कायलाइन होती है जो हम देखते हैं डिफरेंट दुनिया की डिफरेंट स्कायलाइन होती है जिसका काफी ज्यादा गहरा इसका जो है वो तालुक है टूरिजम के साथ इसको मैं यहां पे लाके लेके आता हूं और इसको मैं जनाबी अली राइट लिक करके र यह जो मेरा लोगो है इसके लिए मैं जनाब याली लोगो के लिए नीचे जो है वह एक दे दूंगा वाइट कलर की स्पेस ताके मेरा जो लोगो है वह बिलकुल थीक तरीके से विजिबल हो सके यह देखें जी यह मैंने एक वाइट स्पेस से दी इन दोनों को मैं कर लेता ग्रूप करके इसको मैं कर लेता हूं यहां पर सेंट्रलाइज तो यह जनाब याली हम लोगों ने पोस्ट जो है एक पेस्बुक के हवाले से डिजाइन की अबाउट सेलिबरेटिंग वर्ल तूरिजम डे अब इंस्टाग्राम के हवाले से भी हम बिलकुल सेम डिजाइनि वो भी हम इसी तरह से बना सकते हैं जी तो आप लोगों ने देखा इस लेसन में हम लोगों ने फेस्बुक और इंस्टाग्राम के हवाले से पोस्ट डिजाइन करना सीखा और हमने देखा कि बड़े अराम से हमने बड़ी एक मज़दार सी पोस्ट जो हो डिजाइन कर ली टूरिजम डेक के हवाले से तो आप लोगों को यह प्रसीजर समझ आ गया होगा आपको साइजिस के हवाले से मैंने जो इन्फरमेशन दी है उसको भी आपने जहन में रखना है और आपने उसके उपर रिसर्च करते रहना है तो इंशाला ताला नेक्स लेसन में इसी तरह स कोई और नई चीज है वो हम डिजाइन करके देखेंगे